नमस्कार देवियों और सज्जनों, सबसे पहले विजयादशमी के इस पावन अवसर पर आप और आपका पूरा परिवार स्वादिष्ट खाना खाकर स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे और आपके खाने की तारीफ हो, ऐसी कामना करता हूं। दोस्तों, आज हम हार्ट हेल्दी, डिलीशियस और बहुत ही खूबसूरत मिठाई बनाएंगे। मैंने मिठाई में लगने वाली सभी सामग्री आपकी सेहत के लिए अच्छी हो, इस बात का ध्यान रखा है। फटाफट बनने वाला यह मिष्टान स्वाद, सुंदरता और अच्छी सेहत का त्रिवेणी संगम है। ये है kutti daro या बकवीट, जो अनाज नहीं है, बीज है और गेहूं का हेल्दी सब्स्टिट्यूट है, जो डायबिटिक पेशेंट के लिए अच्छा माना जाता है। अगर आपको ये मिलता है तो उसका दरदरा आटा यूज़ करें। और ये है कुट्टी का तैयार आटा, जो आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाएगा। हम दो सौ ग्राम कुट्टू का तैयार आटा लेंगे, जिसका कलर थोड़ा डार्क है। और ये है सामा चावल, जिसको हम कोर्सली ग्राइंड करके यूज़ करेंगे मिठाई में टेक्सचर देने के लिए। हमने दो कप कुट्टी के आटे को छान लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चौथाई कप सामा चावल का दरदरा आटा, जिसको हमने ग्राइंड करके रखा था। देसी घी डालेंगे एक चौथाई कप। घी को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। देखिए, इस तरह का टेक्सचर हमें चाहिए। अब इसका हम आटा लगा लेंगे। थोड़ा पानी डालेंगे और मिला लेंगे। हम एक साथ में पानी नहीं डालेंगे। आप पानी की जगह दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हो। हमारा डो मीडियम टाइट रहेगा। हम उतना ही पानी डालेंगे जिससे हमें बाइंडिंग मिले और मुठिया बना सके। हल्का सा नमक डालेंगे। मिठाई में चुटकी भर नमक डालने से मिठाई का स्वाद बढ़ जाएगा। हमारा थोड़ा सा सख्त आटा तैयार है। अब इसके हम मन चाहे शेप के पेड़ा बना लेंगे। गुजराती में इसे मुठिया कहते हैं, जो कुछ ऐसे दिखेंगे, मगर इसकी साइज़ ज़्यादा मोटी ना रखें, वरना डीप फ्राई करने में ज़्यादा वक्त लगेगा और अंदर से कच्चे रहने का डर बना रहेगा। हमारे सारे मुठिया तैयार है। हमने एक पैन में पीनट ऑयल को गर्म करने के लिए रखा है। मूंगफली का तेल गर्म हो चुका है। आंच को धीमी करेंगे और kutti daro के इस मुठिया को डीप फ्राई कर लेंगे। बीच बीच में पलटते रहेंगे। ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, करीब चार पाँच मिनट लगेंगे।
Black is beautiful. हमारे खूबसूरत मुठिया डीप फ्राई हो चुके हैं। इसी तरह से हमने सभी पेड़े को डीप फ्राई कर लिया है। इस गरम मुठिया को हम ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। अब इन टुकड़ों को मिक्सर जार में डालेंगे, ढक्कन को बंद करेंगे और कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे, चूरमा बना लेंगे। फ्लेवर के लिए हमने लिया है आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, छः सात हरी इलायची के दाने और एक छोटा सा जायफल का टुकड़ा। इन सभी सामग्री को हमाम दस्ते में डालकर कूट लेंगे। अब एक कढ़ाई में डालेंगे एक चौथाई कप देसी घी और इस देसी घी में डालेंगे सौ ग्राम गुड़। ये केमिकल फ्री जैगरी है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो एक सौ पच्चीस ग्राम गुड़ का इस्तेमाल करें। इस गुड़ को हम पिघलाएंगे, मगर इस गुड़ को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ एक उबाल आने तक गर्म करेंगे। देखिए हमारा गुड़ और घी का मिश्रण तैयार है। गैस को बंद करेंगे। कुट्टी का जो हमने चूरमा बनाकर रखा था उसमें ऐड करेंगे हरी इलायची, जायफल और दालचीनी, जिसको हमने कूट कर रखा था, और उसके बाद गर्मा गर्म गुड़ और घी का मिश्रण डालेंगे। मिश्रण को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। देवियों और सज्जनों, ये हेल्दी मिठाई फाइबर से भरपूर है और ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होने की वजह से डायबिटिक लोगों के लिए बेहतर विकल्प है। ये प्रोटीन से भी भरपूर है और इस मिठाई को आप उपवास में भी ले सकते हो। अनाज का हेल्दी ऑल्टरनेटिव है। इसमें magnesium, vitamin B, iron, calcium, zinc, copper और फास्फोरस भी भरपूर मात्रा में होता है, जो कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर को कम करता है। टेक्सचर के लिए डालेंगे एक चौथाई कप सफ़ेद तिल। आप अपना मनपसंद ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हो। थोड़ा ठंडा होने के बाद इस मिश्रण के हम लड्डू बना लेंगे। देखिए कितने खूबसूरत दिखते हैं। इसको हम ज़्यादा टेम्पटिंग बनाएंगे। पॉपी सीड से गार्निश करेंगे। बकवीट बॉल को हम पॉपी सीड में रोल करेंगे। वाह क्या बात है। और आखिर में सर्व करने से पहले लड्डू में जो छोटा सा गड्ढा है उसमें थोड़ी सी रबड़ी डालेंगे और रबड़ी के ऊपर पिस्ता की पतली पतली स्लाइस डालकर सजाएंगे और सर्व करेंगे। देवियों और सज्जनों, मैंने एक ऐसी मिठाई बनाने की कोशिश की है जो डिलीशियस हो, हेल्थ के लिए अच्छी हो और दिखने में आकर्षक हो, सुंदर हो। आप इस kutti ke ladoo को ज़रूर ट्राई करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें।
आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे कुछ ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।